नमस्कार मैं हूँ नीलू और क्या इरान एटम बम बना चुका है? क्या इसका परीक्षण इरान करने वाला है? और किस तरह से अगर ये एटम बम तयार हो जाता है तो क्या इसके परिणाम आगे दूरगामी देखने को मिल सकते हैं? मैंक कहा जा रहा है कि इरान ने एटम बम बना लिया है इस तरह के खबरे आ रही है और बहुत जल्द इसका परिशन करने वाला है अब ऐसे में सवाल उड़ता है कि अगर ऐसा हो जाता है तो फिर इसके क्या परिणाम होगे? इरान के नुकलियर प्रोग्राम को लेकि यह बहुत बड़ी खबर है जिसका जिकर आप कर रही है यह जो इंटरनेशनल एजनसी है इसने एक रिपोर्ट उनाइटिट नेशन्स को सौपी है और साथ ही मुसाद और सी आईए की तरफ से भी इस तरह की जानकारिया मिल रही है इस IAEA की रिपोर्ट में बताया गया है कि एरान के पास करीब 164 kg एंरिज्ड यूरेनियम है देखिए एंरिज्ड यूरेनियम जो होता है इसका उपयोग परमानुबं बनाने में होता है अब बताया जा रहा है कि एरान के पास पिछले कुछ महनों में जो है इरान ने आपको कि एक्सपर्ट जैसा कहते हैं कि एक नुकलियर बं बनाने के लिए करीब 40 kg एंरिज्ड यूरेनियम चाहिए होता है तो अब देखिए ये करीब इससे अगर इन आकड़ों को सही माना जाए तो करीब 4 नुकलियर बं जो है वो इरान फौरन तयार कर सकता है ऐसा एक नुकलियर परिक्षण कर ले एक नुकलियर टेस्ट करता है तो उसके बाद ये एक दबाव रहेगा और इस पूरे इस पूरे इलाके में एक बहुत बड़ा गेम चेंजर होगा देखिए अभी तक जो हमले हो रहे हैं वो मिजाइल से हो रहे हैं रोकेट्स वायर हो रहे पूरी तेजी से बड़ जाएगा तो फिलहाल आई ए के तरफ से जो रिपोर्ट दी गई है इसमें जो एरान के यूरेनियम को लेके जो रिपोर्ट्स है उसके मताबिक ये कहा जा रहा है अचा ये मुसाद की तरफ से भी जानकारियां आई है इस तरह से कि एक तुर्गोज पूर्साबाद एलाका है और एक बर्मन एलाका है ये दो बेसिस हैं जहां पर इरान ने अपना जो ये नुकलियर प्रोग्राम है और खासकर यूरेनियम को परिश्कृत करने से जुड़ा जो प्रोग्राम है इसको जो है वो तेजी से आगे बढ़ा रहा है तो देखिए अ इरान के पास बैलिस्टिक मिजाइल भी जो है ठीक ठाक इस तरकी है माना जाता है कि करीब 2,000 किलो मिटर की मिजाइल चाहिए एरान को अगर वो तेल अवीव को निशाना बनाना चाहता है तो इस तरह की मिजाइल जो अब पिछले एक वीडियो में जिक्र किया था कि कि इरान को जो है वो बैलिस्टिक मिजाइल अल्रेडी सप्लाइ की जा चुकी है तो देखिए एक पूरे इलाके में एक बड़ा जो है एटम युद की तरफ जो है कई बार ऐसा लगता है कि मामला आगे बढ़ सकता है और देखिए अमेरिका ने भी इसको काउंटर करने के लि की मिलिटरी और स्ट्राटेजिक बेस है यहां से जो है अमेरिका के बी टू बॉमबर्स यहां पर बड़ी संख्या में है और ऐसा कहा जाता है कि अमेरिका ने इरान को काउंटर करने के लिए अपने बी टू बॉमबर्स तयार रखे हैं यह प्लेंस जो होते हैं यह काफी ल और है चुकि आप देखें ये सारी चीज़े हो रहे हैं परमाणू बम का कहा जा रहा है कि अगर सफल परीक्षन हो जाता है तो इस्तिती खराब हो सकती है खासतों पर उस पूरे इलाके में एरान और उसके आसपास के शित्रूमी लेकिन इसे में इसराइल की तरफ से क्या कद आपने मंतरियों और एक्सपर्ट्स के साथ एक बड़ी बेठक की है कि अगर कभी नुक्लियर स्ट्राइक हो जाए या कोई कैमिकल स्ट्राइक होती है इसरेल की उपर तो क्या किया जाए तो इसको लेके बताया जाता है कि बड़ी रणनीती इसरेल की तरफ से तयार की गई है अचा इसके अलावा एक बात और यह आ रही है कि जो खामे नहीं है इरान के सुप्रीम लीडर जो है इन्होंने भी अपने आर्मी के बड़े कमांडर्स के साथ एक बैठक की है और उसमें भी इरान की परमाडू नीती को लेकर बड़े विस्तार से चर्चा की गई तो देखिए कुल मिला के जो है चाहे इरान हो चाहे इसरेल हो दोनों इस न्यूकलियर आसपेक्ट को लेके दोनों बड़े गंबीर है और आगे इसका क्या रुख होगा यह इस पर नजर रखना होगा अब देखिए एक बात और है कि जो मुहमद नईनी है जो प्रवक्ता है उन्हें इनका पहले भी जिक्र किया था जो इरान की सेना है इर जीसी इसके जो प्रवक्ता है उन्होंने हाल में एक बयान है और उसी तरह देखिए कि इरान की जो सेना के अध्यक्ष है नहुमत बागेरी इन्होंने भी इनका भी हाल में एक बयान आया है कि इरान जो है वो हनिया की मौत का बदला तो जरूर लेकर रहेगा तो देखिए यह पिछले कुछ समय में जिस तरह के बयान बाजी हो रही ह यह बता रही है कि भले हो सकता है कि अभी इरान और इसरेल का सीधा युद्ध ना हो लेकिन आने वाले समय में यह जो आप कह रहे हैं कि यह तुफान के पहले की शांती है तो हो सकता है वाकि आने वाले दिनों में अगर इरान इसरेल पर हमला करता है तो यह बहुत बड़ा वारफेर का रूप रे सकता है या फिर बीच में कहीं से हमले हो सकते है क्योंकि इस चीज की तद्दीक बिल्कुल नहीं की जा सकती है कि तीन दिनों के युद्ध विरा में क्या बिल्कुल वहां पर शान्ती रहेगी और क्या ये सीस फायर की तरफ आगे बढ़ा कई सारे सवाल और भी है आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर हमें लिखकर बताए और हमारे साथ आप लगातार जुड़े रहे